नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम स्टॉक मार्केट की बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे म्यूचुअल फंड्स की। जी हाँ दोस्तों, म्यूचुअल फंड की बात करेंगे और थोड़ा सा अंडरस्टैंड करने की कोशिश करेंगे मार्केट में कि top three mid cap funds कौन से हैं जिनमें आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, और अगर आपका इन्वेस्टमेंट इन तीन फंड्स में नहीं चल रहा है तो आपको क्या करना चाहिए। ये सारे पॉइंटों को हम डिस्कस करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे और यहाँ पे मैं आपको बताने की कोशिश करूँगा कि कौन से ऐसे म्यूचुअल फंड्स हैं जो पिछले एक साल में काफ़ी अच्छा उन्होंने परफॉर्म करके दिखाया है, जो अपना बेंचमार्क था उससे भी आउट परफॉर्मेंस उन्होंने दिखाई है। तो जल्दी से इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि दोस्तों मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करेंगे top three mid cap mutual funds के बारे में, जो कि लास्ट वन ईयर में उनकी परफॉर्मेंस कैसी रही है और किस तरीके का उन्होंने आउट परफॉर्मेंस दिखाया है अपने बेंचमार्क से, उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले सिंपल चीज़ आती है, जब भी हम Midcapmutual Funds के बारे में सुनते हैं या हमारे दिमाग में मिड कैप फंड के बारे में कोई भी एक जिक्र आता है, तो हमारे मन में जो सबसे बड़ा पिंच करता है, वो सबसे बड़ा मिड कैप फंड पिंच करता है, वो करता है H D F C mid cap opportunity fund. ज़्यादातर लोगों से अगर आप पूछोगे कि हाँ भैया कौन सा मिड कैप फंड लेना चाहिए, तो ज़्यादातर के जो ज़बान पे नाम आता है सबसे पहले वो आता है आपका H D F C mid cap fund. क्योंकि H D F C mid cap fund काफ़ी पुराना है और जो सबसे बड़ा उसको बोलने का सबसे बड़ा रीज़न ये है कि उसका जो ए यू एम है वो मिड कैप फंड्स में सबसे ज़्यादा ए यू एम है, ऑलमोस्ट उनतीस हज़ार करोड़ का ए यू एम है, जो कि काफ़ी बड़ी वैल्यू होती है अगर देखा जाए, यानी इतने सारे लोगों ने उसमें पैसा लगा रखा है। बट इंपॉर्टेंट चीज़ वो पैसा नहीं है, क्योंकि जाहिर सी बात है, मान लीजिए किसी एक फंड में एक हज़ार करोड़ हैं और किसी एक फंड में दस हज़ार करोड़ हैं, तो दोनों में बेसिकली क्या उस पर्टिकुलर पैसे से कोई ज़्यादा बड़ा फ़र्क आएगा? जी हाँ, बहुत बड़ा फ़र्क आएगा, क्योंकि जहाँ पे दस हज़ार करोड़ रुपए हैं वो फंड मैनेजर हमेशा डिफेंसिव होके मार्केट में प्ले करने की कोशिश करेगा, rather than to find the good opportunity. जिसके पास है हज़ार करोड़ का ए यू एम, यानी जिस कंपनी का ए यू एम या किसी फंड का ए यू एम अगर थोड़ा सा कम है तो आप ये मत सोचो कि वो अच्छा नहीं कर सकता, वो बहुत ज़्यादा कोशिश करेगा अच्छा करने के लिए। जबकि जिसके पास ऑलरेडी एक बड़ा ए यू एम है दस हज़ार करोड़ या बीस हज़ार करोड़ का, तो उसको अच्छा नहीं करना है, उसको सिर्फ ये देखना है कि बेंचमार्क मेरा जितना बेंचमार्क का इंडेक्स का जो रिटर्न है उतना ही मेरा रिटर्न बनता रहे, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मेरे पास पैसा बहुत ज़्यादा है और जो expense ratio one percent two percent का जो एक्सपेंस रेशो है उसकी वैल्यू मेरे को बहुत अच्छी मिल रही है, तो मैं अपना ए यू एम को डाइल्यूशन पे नहीं जाने दे सकता, यानी ए यू एम को कम नहीं होने दे सकता। इसीलिए उसका जो मेन फोकस होता है वो बेंचमार्क के रिटर्न को कंपेयर करने से होता है, ना कि उसको आउट परफॉर्म करने से होता है। वही चीज़ मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि एक्चुअली हुआ क्या कि कल मेरे ऑफिस में दो तीन लोग आए थे, जिन्होंने कहीं ना कहीं से अपने जो फंड्स थे उनमें इन्वेस्ट किया था और ज़्यादातर उनके फंड्स पिछले एक साल जो मार्केट ने रनअप दिया है उसके हिसाब से उनके जो फंड्स थे अंडर परफॉर्म कर रहे थे। इसीलिए उनको लग रहा था क्योंकि उनका बड़ा अमाउंट था, कम से कम बीस-बीस लाख के आसपास का उनका इन्वेस्टमेंट अमाउंट था और अगर एक परसेंट भी ऊपर नीचे होता है तो it is the big amount to get the good returns. तो इसीलिए मेरे को ये आइडिया आया क्यों ना मैं एक वीडियो बनाऊं जहाँ पे कि हम मिड कैप फंड्स के बारे में जानें और फिर लार्ज कैप फंड्स के बारे में जानें और फिर कौन-कौन से एस I Ps में हमें क्या-क्या बेनिफिट मिलता है, ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करें दो तीन वीडियो डाल के, ताकि आप लोगों को हेल्प मिल सके। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे हम मिड कैप फंड्स के बारे में जानने की कोशिश कर रहे हैं और top three mid cap funds देख रहे हैं। तो सबसे पहले आप अपने दिमाग से जो H D F C funds हैं या एक्सिस फंड है, इनको सबको न्यूट्रलाइज कर दीजिए और ये समझिए कि आप एक फ्रेश एस I P या फ्रेश इन्वेस्टमेंट कर रहे हो तो उसके बेसिस पे आपको कौन सा फंड चूज़ करना चाहिए वो चीज़ मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। देखो, सबसे पहले हम ग्रो पे चलते हैं, ग्रो पे देखते हैं ग्रो ने जो बेस्ट मिड कैप फंड्स हैं उनकी क्या लिस्ट बनाई है। ओके, यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है ग्रो ने जो लिस्ट बनाई है top three mid cap mutual funds की, उसमें सबसे पहला आता है P G I M India mid cap opportunity fund, जो कि बहुत ही अच्छा फंड है, ठीक है। उसके बाद आता है एक्सिस मिड कैप, उसके बाद आता है आपका कोटक इमर्जिंग इक्विटी स्कीम, ठीक है ना। उसके बाद महिंद्रा को छोड़ दीजिए, ये ए एम सी इन्वेस्को को भी छोड़ दीजिए, एडलवाइस को भी छोड़ दीजिए, निप्पॉन इंडिया ग्रोथ फंड आता है, फिर आपका D S P mid cap fund आता है। अगर आप यहाँ पे देखोगे ना तो एच डी एफ सी की वैल्यू आप देख रहे हो, एच डी एफ सी को जो रैंकिंग दी है उन्होंने टॉप टेन थ्री फंड में, वो नाइन्थ रैंकिंग दी है, बिकॉज अब H D F C mid cap opportunity three star funds रह गया है आपका, और ए यू एम जैसा कि मैंने बताया आपको सबसे ज़्यादा ए यू एम है उनतीस हज़ार पाँच सौ आठ करोड़ का। तो ग्रो में टॉप थ्री में जो आ रहे हैं वो आपका पी जी I am आ रहा है, एक्सिस आ रहा है और कोटक आ रहा है। ओके, फिर हम देखते हैं ई टी मनी ने क्या डिस्क्राइब किया है। ई टी मनी को अगर हम देखते हैं तो लास्ट वन ईयर के हिसाब से मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। तो यहाँ पे पहला आता है एक्सिस मिड कैप फंड, दूसरा आता है आपका क्वांट मिड कैप फंड, तीसरा आता है पी जी I am, ठीक है। तो कॉमन यहाँ पे पी जी I am भी है, ठीक है। उसके बाद हम मनी कंट्रोल को देखते हैं, मनी कंट्रोल ने क्या डिफाइन किया हुआ है। तो लास्ट वन ईयर के हिसाब से मनी कंट्रोल ने देखो पहले नंबर पे आपका क्या आ रहा है पी जी I am fund, दूसरे पे आ रहा है क्वांट मिड कैप फंड, तीसरे पे आ रहा है यूनियन मिड कैप, then आपका एडलवाइस। यहाँ पे एक्सेस का इन्होंने नाम ही नहीं डाला, शायद डालना भूल गए होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप समझो कि एक फंड तीनों में कॉमन है, समझ रहे हैं आप, और उस फंड का नाम है आपका P G I M India mid cap opportunity fund, दिख रहा है आपको।
लास्ट वन ईयर में इसने 97 परसेंट के रिटर्न दिए हैं। और अगर हम ए एम एफ आई की वेबसाइट से कंपेयर करें ये रिटर्न, क्योंकि जाहिर सी बात है ग्रो हो गया, ई टी मनी है, ये थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है और फंड को आ, कहते हैं स्पॉन्सरशिप के थ्रू भी अपने फंड्स ऊपर लाए जा सकते हैं। तो हम ए एम एफ आई पे कंपेयर करते हैं कि ए एम एफ आई पे क्या रिटर्न्स हैं, दिख रहा है। तो ए एम एफ आई के हिसाब से एसोसिएशन ऑफ म्यूचुअल फंड्स की जो वेबसाइट है वहाँ के हिसाब से अगर हम यहाँ पे मैंने ऑलरेडी मिड कैप की स्कीम लगा के रखी है, तो यहाँ पे भी आप देख रहे हो जो सबसे पहला फंड आ रहा है रिटर्न वाइज लास्ट वन ईयर में जिसने रिटर्न बना के दिए हैं आपको 93% के यहाँ पे रिटर्न्स क्लियरली दिख रहे हैं और वो नाम है आपको P G I M India opportunity mid cap fund का, ठीक है ना। तो यही चीज़ मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर आप मिड कैप फंड में पैसा लगा रहे हो तो आप ऑलरेडी थोड़ा बहुत रिस्क ले रहे हो, तो उस रिस्क को आप और न्यूट्रलाइज कर रहे हो उस ए एम सी में पैसा लगा के जो कि ऑलरेडी वेल डेवलप्ड है उस पर्टिकुलर फंड को लेके, और वो डिफेंसिव है, ठीक है ना। क्योंकि अगर यहाँ पे मैं कंपेयर करूँ H D F C mid cap fund को पी जी I am fund से, तो आप देख सकते हो इनकी परफॉर्मेंस लास्ट फाइव इयर्स में आपको दिख रहा है twenty one point one six percent के यहाँ पे इसने एनुअलाइज्ड कंपाउंडिंग रिटर्न दिए हैं। वहीं अगर मिड कैप की बात करें लास्ट फाइव इयर्स में आप देख रहे हो कितना बड़ा डिफरेंस आ रहा है, sixteen one point three one, almost आपका पाँच परसेंट रिटर्न कम है as compare to P G I M. और उसका सबसे बड़ा रीज़न जो कम का है वो यही है कि जो पी जी I am का जो बेसिकली इसका जो ए यू एम है आपको दिख रहा है दो हज़ार करोड़ का ए यू एम है, और आप एच डी एफ सी को देखो उनतीस हज़ार करोड़ का ए यू एम है। तो जाहिर सी बात है कि ये जो फंड है ये लिटिल बिट एक्स्ट्रा रिस्क ले रहा है मार्केट में to out perform the index, समझ रहे हैं आप। यानी ये मेहनत ज़्यादा कर रहे हैं as compare to H D F C mid cap opportunities fund manager, इसीलिए यहाँ पे जो इंडेक्स है उसको आउट परफॉर्मेंस मिल रही है। आप देख रहे हो यहाँ पे बेंचमार्क में आपको दिख रहा है 78.57% के रिटर्न है और उससे इसने आउट परफॉर्म किया है 93.36 रेगुलर फंड और 96.96 आपका डायरेक्ट फंड, ओके। और करंट ए यू एम कितना है 2233 करोड़ का। तो अगर आप already H D F C mid cap opportunity fund में इन्वेस्टेड हैं तो आप ठीक है, अगर आप एस I P चल रही है तो भी ठीक है, लेकिन अगर आप फ्रेश फंड इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हो मिड कैप में तो मेरे हिसाब से आपको चूज़ करना चाहिए पी जी I am fund, और वो फंड आपको एक अच्छा बेनिफिट दे सकता है आगे आने वाले दिनों में, क्योंकि ये fund last three to five years में इसने परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी दिखाई है। जो फंड मैनेजर है उसकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी रही है, जो एक्सेप्शनली उनका जो पोर्टफोलियो बनाने का तरीका है वो थोड़ा बहुत कह सकते हैं एग्रेसिव है मार्केट को लेके, जिसकी वजह से इनको एक अच्छे रिटर्न बन के आ रहे हैं। क्योंकि अगर आप इनके पोर्टफोलियो में देखोगे तो देखो Coforge, Max health care, Muthoot finance, ICICI bank, Mindtree और माइंडट्री आपको पता है लास्ट वन ईयर में माइंडट्री ऑलमोस्ट 600-700 से आपको ढाई हज़ार तक जाता हुआ दिखाई दे रहा है। कोफोर्ज ने भी काफ़ी अच्छे रिटर्न बना के दिए हैं, आरती इंडस्ट्रीज़ ने भी काफ़ी अच्छे रिटर्न बना के दिए हैं। तो ये चीज़ है। जबकि आप H D F C mid cap opportunity के फंड पोर्टफोलियो देखोगे तो इसमें देख रहे हो आपको ये वेल नोन नेम है बालकृष्ण इंडस्ट्रीज़। बालकृष्ण इंडस्ट्रीज़ अगर आप देखोगे तो पिछले कुछ दिनों में आपका पंद्रह सौ सोलह सौ से आपका तेईस सौ रुपये पहुंचा है। चोला मंडलम फाइनेंस ये चल रहा था, अब चलना बंद हो गया। आरती इंडस्ट्रीज़ ये भी चल रहा था, चलना बंद हो गया। सुंदरम फास्टनर, भारत, ये सब एक कह सकते हैं वेल नोन नेम है मार्केट में जिसमें इन्वेस्टमेंट किया है। ये वही वाली बात है कि अगर आपको लार्ज कैप फंड बनाना है तो जाहिर सी बात है आप रिलायंस उठा लो, इन्फोसिस उठा लो, टीसीएस उठा लो, कोटक महिंद्रा बैंक उठा लो, एचडीएफसी उठा लो, एचडीएफसी बैंक उठा लो, आपका लार्ज कैप फंड तैयार हो गया। लेकिन वो आउट परफॉर्म कितना करेगा इंडेक्स को या निफ्टी को, ये कोई नहीं बता सकता, क्योंकि जब तक आप अपने एक स्टॉक या दो स्टॉक को ऐसा नहीं चूज़ करते जो कि मार्केट को आउट परफॉर्म करें या आपकी जो इंडेक्स है, जो बेंचमार्क है उसको आउट परफॉर्म नहीं करा पाते, तब तक ये प्रॉब्लम रहेगी। तो अगर आप फ्रेश इन्वेस्टमेंट का प्लान बना रहे हो तो मेरे हिसाब से जो रैंकिंग होनी चाहिए आपकी वो यही होनी चाहिए। H D F C bank को तो आपको बिल्कुल चूज़ नहीं करना चाहिए, H D F C mid cap opportunity को आपको सबसे पहले पी जी I am में जाना चाहिए, देन आप एक्सिस में जा सकते हो, देन आप D S P mid cap में जा सकते हो। D S P mid cap में अगर आपका नहीं है मन जाने का तो आप कोटक इमर्जिंग में भी जा सकते हो। ये जो मिड कैप फंड है, Kotak emerging equity scheme fund जो है, आप इसमें भी जा सकते हो। लेकिन सबसे अच्छा है आप एक्सिस में जाइए या फिर आप पी जी I am में जाइए, ये आपको अच्छे रिटर्न आगे आने वाले दिनों में बना के दे सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको क्लियरली वेल एक्सप्लेन करके बताया है क्या रीज़न है कि आपको H D F C mid cap में नहीं लगानी चाहिए अब आपको एस आई पी, क्योंकि फंड साइज ऑलरेडी इतना बड़ा है कि वो ज़्यादा एग्रेसिव पोर्टफोलियो नहीं बना पाएंगे, और जब तक एग्रेसिव पोर्टफोलियो नहीं बनेगा तो आपके एक्स्ट्रा जो रिटर्न बन सकते हैं, जो एक्स्ट्रा रिटर्न बनने की जो अपॉर्चुनिटी है मार्केट में, वो आपको नहीं मिलेगी। क्योंकि एक्स्ट्रा रिटर्न देखो, एक्स्ट्रा रिटर्न कब मिलते हैं आपको कि कोई ऐसी अंडर परफॉर्मेंस कंपनी जो आउट परफॉर्म कर जाती है और वो बहुत ज़्यादा आउट परफॉर्म करती है, तब आपको एक्स्ट्रा रिटर्न मिलते हैं। Let us suppose मैं कहूँ कि क्या आपको लगता है कि H D F C bank अगर यहाँ से आउट परफॉर्म करे तो क्या वो चार गुना हो सकती है? जाहिर सी बात है नहीं हो सकती, क्योंकि वो ऑलरेडी इतनी बड़ी है कि उसको आउट परफॉर्म करने के लिए बहुत ही ज़्यादा बड़ा ऐसा प्रॉफिट या ऐसा बिजनेस शो करना पड़ेगा जिसकी वैल्यू मार्केट को ना पता हो। लेकिन सबको पता है H D F C bank की वैल्यू कितनी है, तो वो ऑलरेडी मार्केट ने दे रखी है। बट कोई एक ऐसी कंपनी निकल के आती है जो कि मार्केट को सडनली आउट परफॉर्म कर सकती है two times, three times, four times, या कोई ऐसा बिजनेस उन्होंने ग्रो किया है, उसका फ़ायदा आपको मिल सकता है। तो वही चीज़ है, वो चीज़ का फ़ायदा आपको वही फंड मैनेजर दिला सकता है जो थोड़ा सा एग्रेसिव पोर्टफोलियो बनाने में थोड़ा सा स्मार्ट हो कि हाँ भैया मेरे को दो तीन ऐसे स्टॉक भी रखने हैं जो कि मार्केट को वन टाइम्स या टू टाइम्स उसके इंडेक्स को आउट परफॉर्म कर सकते हैं। जैसे कि अभी रिसेंटली आपने माइंड ट्री को देखा है, एम्फेसिस को देखा है, कोफोर्ज को देखा है, इवन आप टाटा एलेक्सी को उठा के देख लीजिए, आठ सौ नौ सौ रुपये का स्टॉक था जब मार्केट मार्च में फॉल आया था। Right now it will be the four thousand above. तो ये जो आउट परफॉर्मेंस आई है सडनली कुछ स्टॉक्स में, तो इन स्टॉक्स का पोर्टफोलियो में होने की वजह से ये फंड्स आउट परफॉर्म करे हैं और ये जो रिस्क लिया है वो फंड मैनेजर ने लिया है to get the good returns, ठीक है ना। तो मेरे हिसाब से मैंने आपको रैंकिंग बता दी है, तो आप उस रैंकिंग में आप सबसे पहले टॉप पे आप पीजीआईएम को डाल सकते हो। और अगर आप पीजीआईएम में इन्वेस्टमेंट करने के लिए इंटरेस्टेड हो और आपको कोई ज़रिया नहीं मिल रहा है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, आप उस पर मेरे को मैसेज डाल सकते हो या आप मेरे को डायरेक्टली कॉल करके पूछ सकते हो कि मैं किस तरीके से आपका इन्वेस्टमेंट, मैं किस तरीके से इन्वेस्टमेंट करूँ, और मैं आपको बता दूँगा कि क्या तरीका है। अगर आपको कोई भी प्लेटफॉर्म चाहिए तो मैं आपको प्लेटफॉर्म भी दिलवा दूँगा, आप वहाँ पे मेरे थ्रू आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। ये चीज़ आप यहाँ पे समझ लीजिए। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय।